ये फिल्म Korean Industry की सबसे अच्छी लब स्टोरी मानी जाती है तो चलो कहानी को सुरू करते हैं फिल्म के स्टार्किंग में हमें एक लगलकी को दिखाया जाता है और एलवे स्टेशन में बैठ कर किसी का इंतिजार कर रही थी और इस लगलकी का नाम था सुजन ऐसे ही काफी टाइम बेच जाता है पर उहां कोई भी नहीं आता दरसल वो अपने boyfriend का इंतिजार कर रही थी जिसके साथ वो आज घर छोल कर जाने वाली थी उसके नहां आने पर उसे काफी दुख होता है उसके आखों पर आसू थी और फिर वो वहां से एक स्टोर पर जाती है और एक कोल्डिरिंग खरिती है वो कोल्डिरिंग खरित कर स्टोर से बाहर आ जाती है तब ही उसे रास्ते में याद आता है कि उसने कोल्डिरिंग तो खरिती थी पर लाना भूल गई है वो वापस सौप में जाती है जहां एक आदमी वो ऐसा ही कोल्ज रिंग लिए सौप से बाहर आ रहा था उसे लगता है कि वो उसका ही कोल्ज रिंग है तो वो उसे स्चिन कर अवसी के सामने पेकर वहां से चली जाती है उस आदमी को कुछ भी समझ नहीं आता कि उस लगकी ने आखिर ऐसा क्यों किया अब सौजन बस में चगती है वो टिकट का पैसा पे करने के लिए अपने बैक से पर्स निकालने के कोशिस करती है पर उसके बैब में पर्स नहीं हो था वो वापस सौप में जाती है सौप काउनर उसे अपना कोलिरिंग और पर्स देता है अब सौजन समझ गए थे कि उसना जिससे कोलिरिंग चिने थी असल में वो उसी का था वो बाहर आकर उस लगकी को इधर उधर देखने की कोशिस करती है पर लगका नहीं होता सौजन अब वहाँ से अपने घर चले जाती है और अगले दिन वो अपने जाट के साथ कंस्ट्रक्शन साइट पर जाती है दरसल उसके जाट एक कंस्ट्रक्शन कंपनी के सीईओ है वो अपने जाट से कहती है कि मैं गागली में ही रहूंगी क्योंकि बहार बहुत डेश्ट था सुजन की डाट उपर साइट पर जाते हैं जहां पर एक लगका यहां के सुपरबाइजर से आरगुमेंट कर रहा था और यह वही लगका था जिससे सुजन ने उस रात उसे उसकी कोजरिंग छीनी थी और इस लगकी का नाम सैम है वो यहां एक as a worker का काम करता है इसके अलाबा वो एक architecture का पगाई भी कर रहा है उसे एक architect बनना है सुजन के डाट उसके पास जाकर उसे उसका नाम पूछते हैं सैम रोडली कहता है मैं आपको अपना नाम तीस बार कह चुका हूँ ये कहकर वो यहां से निचे चला जाता है सुजन गागल पर बैठी हुई थी तभी वो सैम को देखती है वो उसे देखकर पहचान लेती है कि वो यही लग गए जिससे उसने कूल जिरिंग चीनी थी पर वो उसके पास नहीं जाती दूसरे सिन में हम देखते है सुजन अपने जॉब पर आई हुई थी वो एक फैसन जेजाइनर है और उनके ओफिस में रिनोवेशन का काम चल रहा था पर उनके रिनोवेशन का काम बहुत लेट चल रहा है सुजन अपने जैक को कॉल करती है तो वो एक आतमी को भीजते हैं और ये सैम था सुजन उसे देखती है पर सैम उसके तरफ एक बार भी नहीं देखता सायद वो उसके बारे में भूल गया था सुजन वहाँ से कोल्डिरिंग पीने के लिए जाती है कोल्डिरिंग मसिन में वो एक सिक्का जाती है मसिन में से एक कोल्डिरिंग बाहर आता है तब है सैम वहां आता है और उस कोल्डिरिंग को उठा लेता है और उसी अंदाज में उसी के सामने पी जाता है सैम कोल्डिरिंग पिने के बाद बिना कुछ कहीं वहां से चला जाता है सुजन ये देख जरा से स्माइल करती है थोगे दिर बाद वहां से बाहर आ जाती है तब ही वहां पर एक चोर आता है और सुजन का बैग लेकर वहां से भागने लगता है आगे गागल में बैट कर सैम ये सब देख रहा था चो जैसे ही उसके गागल के पास होकर गुजरता है तो सैम अपने गागल का दरवाजा खोल देता है जैसे कि वोचर वही बर गिर जाता है वो उसे उसका बैग लेता है और सुजन को वापस कर देता है वो उसे लिफ्ट भी देता है जाते बग सुजन उससे कहती है I'm sorry उस रात के लिए मैंने तुम्हारी कुलिटिंग चीनी थी पर सैम उसका कोई भी बात का जवाब नहीं देता वो उसे घर ज्रॉब कर देता है अब सुजन उससे इंफ्रेस हो गई थी अगले दिन सुजन उससे मिलने के लिए उसके साइट पर जाती है पर सैम यहाँ नहीं होता वो काम चुक चुका था सुजन सैम को ढूंटे हो एक बियर सौप पर जाती है जहां सैम अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था सुजन जान बोच कर उसके पास होकर बुजरती है पर सैम उसे नहीं देखता क्योंकि वो अपने ही काम पर भी जी था सुजन उसके पास जाकर बैठ जाती है सब लोग उन दोनों को एकला छोड़ देते हैं सुजन सैम को प्रपोस करती है और कहती है क्या हम साथ रह सकते हैं तो सैम एक ग्लास में सराव भर देता है और उसे कहता है अगर तुम इसे पूरा पी जाओगी तो हम समय साथ रहेंगे और अगर तुम यह नहीं कर पाई तो हमारी रास्ते अलग है सुजन सराव को पूरा पी जाती है और यहां वो दोनों कीज करते हैं अब यहां से सुरू होती है इन दोनों की लफ स्टोरी वो दोनों एक दूसरे को डेट करते हैं सैम उसे वेजबल खेलना सिखाता है काग्स खेलना सिखाता है और उसके पास जब भी टाइम मिलता वो उसके साथ वक्त विदाता है वो दुन्हें एक दुसरे साथ काफी कूचते हैं अब सुजन सैम के लिए एक सुट बनाती है सुजन एक फैसेंड डिजाइनर है अगले दिन सैम का इंटरिव्यू था वो सुजन के गिफ्ट केगे सुट को पहन कर जाता है वो सुजन से कहता है मुझे आने में सायद बहुत देर हो सकती है तो प्लीज तुम मेरा इंतिजार मत करना वो इंके रिव्यू देता है वो बहार आ जाता है तो वो देखता है सुजन उसके इंतिजार में अब भी खरी हुई है अब अगले दिन सूजन गाजन में बैठे हुए अपने ही ख्यालों में हस रही थी ये देख उसके जाच समझ जाते हैं वो सूजन से पूछते हैं वो अगलता कौन है पर सूजन कुछ नहीं बताती वो थोगासा फोर्स करते हैं तो वो बता देती है वो कहती हैं वो एक आर्किटेक्चर है तो सूजन के जाच उससे कहते हैं मुझे उससे मिल ला है दुसरे दिन सूजन सेम से मिलने जाती है और से ये सब कहती है पर सेम नहीं मानता सूजन उससे बहुत फोर्स करती है तो वो कहता है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, पर हम तुनों एक नहीं हो सकते हैं, हम तुम्हारे जाट एक कमपणी के CEO हैं, और मैं तुम्हारे जाट के अंजर काम करने वाला एक वर्कर हूँ, हमारे जिस्ते को कोई भी एकसेप नहीं करेगा, एक दिन सैम और सुज हम चले जाती है, सुजन को टैज सांग से कहते हैं, तुम्हारी हमत कैसे हुई, मेरी वेकिसे प्यार करने की, हो उसे काम से भी निकाल देते हैं, वहीं दूसरी तरफ हम सुजन को देखते हैं, उसके तव्विद बहुत खराब हो गयी थी, उसे पता भी ने चलता और वो बह बाहर बहुत बारी सो रहे थी और अचनक से वहां पर भेग लग जाती हैं सेम भी अंदर जाकर देखता है तो वहां सुजन भी होस परी थी वह काफी घबर आ जाता हैं और सुजन को ऐसे यह उठा कर रोस्पिटल ले जाता हैं रोस्पिटल में दॉक्टर कहते हैं यह से बहुत प्यार करते हैं अब कुछ दिनों का बात का सिंध दिखाया जाता है और आज उन दोनों के साधी हो रही थी वो दोनों अपने जिन्देगे में काफी खुछते हैं साधी के बाद सैम को अपने architecture का degree भी मिल जाता है वो अपने काम में बहुत ही माहिर था वही पर घर में सुजन खाना बनाते हुए गयस बंद करना भूल जाती है तो सैम उसे बंद कर देता है पूश दिनों के बाद सैम को घर का contract मिलता है ये सुन सुजन बहुत खुश हो जाती है इनके जिन्दगी में सब कुछ सही चर रहा था एक दिन सुजन अपने फ्रेंच से पूछती है क्या तुमने कभी घर जाते वक्त अपने घर का रास्ता भूल गई हो ये सुनकर वो सब हसते हैं वो कहते हैं हमारे साथ तो ऐसा कभी नहीं हुआ साथ तुम्हारे साथी के बाद जादा काम के वज़े से तुम्हारे साथ ऐसा हुआ होगा भी दिर बाद सुजन वहां से अपने घर चली आती है वो अपने घर को ढूंज रही थी वो अपने घर के पास आ जाती है पर सुजन कंफर्म नहीं थी कि यही उसका घर है सुजन की लगा कर दर को खोलने लगती है घर में जब उसेम को दिखती है तो उसे कन्फरम होता है कि यही उसका घर है दरशा सुजन की यातास में कुछ प्रॉबल्म हो गई थी तो वो अगले दिन डॉक्टर के पास जाती है जोक्टर उसे कुछ सवाल करते हैं वो कहते हैं कि हाली में कुछ ऐसा हुआ कि तुम भेहोस होगी हो सुजन कहती है हाँ पर जोक्टर ने कहा था कि इस्ट्रेस के वज़े से हैं अगर मैं ठीक से सोंगी तुछीक हो जाऊँगी और मैं ठीक भी हो गई थी जोक्कर कहते हैं तुम अगले हपते आना सूजन वहाँ से घर चले जाती है पर इसके बारे में सैम से कुछ भी नहीं कहती है सैम एक दिन सूजन को एक बुखे आदमी से मिलाता है और इन्हों नहीं उसे बच्चपन से पाला और कारपेंचर का काम भी सिखाया वहाँ आदमी बातों ही बातों में सूजन को कहता है सैम की मौम जिन्दा है पर सैम उन्हें पसंद नहीं करता है सूजन घर आने के बाद सैम से कहती है तुम्हारी मौम जिन्दा है तो तुमने इस बार में मुझे क्यों नहीं बताया सैम बहुत गुसा हुजाता है और कहता है वो मेरी मॉम नहीं है उन्होंने मुझे बच्वन में छोड़ दिया था उस बुगे आदमे के पास और वो मुझे कभी मिलने भी नहीं आई सूजन कहती है कुछ भी हो पर वो तुम्हारी मॉम है तुम्हें उन्हें माप कर दिना चाहिए सैम गुसाओकर ये कांच की गिलास को दोग देता है जिसी कि उसके हाथ में चोटा जाती है सुचें ये देख बहुत रोती है और उसे रोते हुई गली लगाती है अगले दिन सैम अपने मॉम से मिल ले जाता है वो जील में थी वेकि उन्होंने किसी से उधार ली हुई थी पर लोटा नहीं पाई वो सैम से कहती है तुम जब प्रेट में थे तब मैं सिर्फ 17 साल की थी और तुम्हारे गैच छोड़कर चली गई थी मैं चाहती तो अबेशन करा सकती थी पर मैंने ऐसा नहीं किया मैंने तुम्हें इस दुनिया में लाया सैम उन लोगों के पास जाता है जिनसे उनकी मौम ने पैसा लिए हुई थी वो उने पैसा वापस कर देता है सुजन ये जानकर बहुत खूस हो जाती है अगले दिन सुजन डॉक्टर के पास जाती है डॉक्टर ने उसे एक हपते के बाद आने के लिए कहा था पर वो दो हपते के बाद गई थी डॉक्टर उसे कुछ आसान सा कुश्चन पूछते है जिससे कि तुम्हारे सिस्टर की एच किया है उसका डेट अब वर्ष गया है और जब वो हम रास्ते में जाते हैं तब कौन से लाइ जाने पर रुख जाते हैं सुजन एक भी सवालों का जवाब नहीं दे पाती डॉक्टर उसे का केस्ट करते हैं और उसे घर बेज़ देते हैं अगले सिन में देखते हैं सुजन अपने ओफिस आय हुई है वो देखती है कि उसका एक्स बॉइफरेंच वहाँ फिर से आ चुका है जिसे कभी सुजन फ्यार करती थी वो आदमी सुजन से कहता है मैं तुमसे अब भी फ्यार करता हूँ मैं अपने वाइब को भी जायवच दे चुका हूँ दरसल ये आदमी साधे सुधा था वो सुजन को फिर से रिलेशन में आने के लिए मनाने की कोशिस करता है पस सुजन उसे साप खह देती है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती और मैं साधे सुधा हूँ मैं अपने हजबन से बहुत प्यार करती हूँ और उनके बिना जीन हिसती सुजन उसे अपने घर चली आती है वो अपने किसी फोटो पर गलू रगाई रही थी फिर उसे कुछ याद आता है तो वो फिर खुलती है और फिर दरवाजे को भी उसे कुछ याद नहीं था कि उसे आखरी ढोड़ना क्या है वो वापस बैठ जाती है तो वो दिखती है कि फोटो पर गलू लगा हुआ है वो सैम से कहती है क्या तुमने गलू लगाई है तो सैम कहता है नहीं अब है वो तो तो तुमने कुलू लगाई वोई थी सैम को कुछ ठीक नहीं लगता तो वो पुछता है कि डॉक्टर ने क्या कहा सुजन उसका कुछ भी जवाब नहीं देती सुजन अगले हपते फिर से डॉक्टर के पास जाती है डॉक्टर उससे कहते हैं तुम्हें अलजाइमर की बिमारी है सुजन कहते हैं अलजाइमर क्या होता है डॉक्टर कहते हैं कि इस बिमारी में सरील से पहले दिमाग मर जाता है तुम धिरे धिरे सब कुछ भूलने लगोगी अपने family को, friends को, यहां तक कि अपने आपको भी भोल जाओगी अगर तुम कोई job करती हो, तो जल्दी से शोग दो सुजन कहती है, मैं अभी बस 27 साल की हूँ क्या इस बिमारी का कोई भी इलाज नहीं हो सकता तो डॉक्टर कहते हैं, दबाई से इस बिमारी का रवतार धिमा कर सकते हैं पर से खेक नहीं कर सकते, सुजन ये सुन पूरी तरह से टूच जाती है उसके आखों में आसू होते हैं, सुजन घर आ जाती है पर सैम को इस बिमारी के बारे में कुछ भी नहीं बताती वो कहती है मैं अपना जॉब छोगना चाहती हूँ सैम पुछता है अचनक सिखियू तो वो कहती है मैं घर में रहना चाहती हूँ सैम मान जाता है क्योंकि वो भी नहीं चाहता था कि सुजन काम करे सुजन अगले दिन सैम के लिए क्लिफिन पैक करती है फिर सेम अपने काम पर निकल जाता है Lunge break में जब वो अपना क्िफिन कोलता है तो वो देखता है कि उसके दोनों ही बॉक्स में राईस भरे हुए hein दरएसल सुजन को पता ही नहीए था कि पहले बॉक्स में उसने राईस भरी है तो वह दूसरे box में भी rise भर देती है अब Sam को doubt होता है वो Suzan की डॉक्टर से मिलने जाता है और Suzan की बिमारी के बारे में पोशता है डॉक्टर कहता है तुम्हारी wife को alzheimer की बिमारी है वो जल्दी सब कुछ बुलने वाली है अपने दोस्तों को, family को यहां तक कि अपने आपको भी सैम बहुत घुसा हो जाता है और डॉक्टर का कॉलर पगल कर कहता है तुमसे चेक करने में गलती हो गई होगी तुमने जरूर किसी दूसरी पेसंट की रिपोर्ट देख लिया है डॉक्टर कहते हैं मेरी वाइब को भी अलजाइमर की बिमारी थी और मैंने पूरी जिन्दगी अलजाइमर की मरिजों की इलाज की है तुम्हारी वाइब को एक रहर तरह की बिमारी हो गई है कि कैसे ही मेरी वाइब को भी थी वो सब कुछ भूल गई थी यहां तक कि मुझे भी मैं उसे उस जगा पर लेकर गया जहां हम पहली बार मिले थे उस जगा को देखकर उसे सब पुझ यादा आ गया था और फिर ठीक तीन घंटे के बाद उसने मुझे से कहा कि तुम कौन हो ये सुनकर मैं बहुत रोया सैम इस बात को बिल्कुल भी एकसब नहीं कर पा रहा था वो वहाँ से सुजन को धुन्य के लिए जाता है वो इसके नंबर पर कॉल करता है पर कोई दूसरा कॉल रिसिप करता है वो कहता है ये फोन मुझे सगल पर पगी हुई मिली काफी ढूने के पास सुजन उसे बेसबल खिलती हुई मिल जाती है वो कहती है अज दस के जगा नौवल निकले यानि कि वो बोल चुकी है सुजन जान गेती कि सैम को इस बिमारी के बारे में पता चल गया है सैम उसे देकर अपने आंसों पर कंट्रोल नहीं कर पा रहा था सुजन कहती है मैं अब जल्दी सब कुछ भूलने वाले हूँ खुद को भी वो रोते हुए कहती है मैं तुम्हें बूलना नहीं चाती तुम मुझे छोड़ दू मेरे वज़े से तुम्हें अपने जिन्देगी खराब करने की जरूरत नहीं है अब मुझे से तुम्हारा कोई भी फ्यूचर नहीं सैम कहता है ऐसा मत कुरू मैं तुम्हें कुछ भी भूलने नहीं दूँगा डरो मत मैं तुम्हारे साथ हूँ हम रोज डेट पर जाएंगे और काफी इंजोई करेंगे यो दोनों कुछ भी हो जाएं भार नहीं मानना चाहते एक दूसरे के साथ रहना चाहते है सैम घर पर हर जगा पर नौट चिपका दीता है ताकि सुजन कुछ भी ना भूले सैम अपने काम पर निकल जाता है सुजन कहती है आज घर जल दी आना तुम्हारी मौम का वर्थ यह है और मैंने अपने पैनेंस को भी बुला लिया है सैम अपने काम पर चला जाता है पर उसके आने से पहले उन्हाँ सुजन का एक्स बोई फ्रेंग आ जाता है सुजन को लगता है कि वो सैम है वो उसे अंदर ले आती है पर उसका एक्स बोई फ्रेंग बाहर जाकर बात करने की कहता है पर सुजन को लग रहाता है कि वो उसका हजब बेंग है वो आदमें उस पर हाथ रखकर कहता है तुम्हें अचानक से हो क्या गया है फिर तब ही वहाँ सैम आ जाता है उसे सुजन के साथ देखकर उसे काफी गुस्सा आता है वो उसे बाहर ले जाकर बहुत मारता है तब ही वहाँ सुजन की फैमली आ जाती है सुजन को इस लगाई से उसके दिमाग पर काफी असर पलता है वो बेहो सुजाती है अब सबको सुजन के बीमारी की बारे में पता चल गया था सुजन के डाएच से कहते हैं तुम्हें अब सुजन के चिंता करने की जरूरत नहीं है तुम हमें उसे यहां से ले जाने दू पर सैंँ कहता है वो अब मेरी वाईफ है और मैं उसे किसी भी हालत में छोग नहीं सकता तब ही वहां सुजैन आ जाती है और सब को एक साथ बैठा हुआ देख कहती है क्या हुआ? यह क्या चर रहा है और ये कहते कहते वो यहाँ पर चॉयलेट कर देती है वो अब अपने बोड़ी पर भी कंच्रूर खो चुकी थी सैम उसे घर के अंदर ले जाता है और अपने सच को उतार कर उसके पैर को साफ कर देता है अगले दिन सैम उसे एक घर का मौजल दिखाता है दरहसल उन दोनों का सफना था कि वो ऐसा ही एक घर बनाए सुजन सैम को पहले दिन में कई बारा एले विवियू कहती थी पर अब वो सैम को अपने एक्स वेफरेंट के नाम से पुकारती है सुजन रिसेंट की सारी व्यादे भूल गए थी पर उसे पुरानी बाते अब भी याद है ये सुनकर सैम को बहुत बुरा लगता है धोगी तरह बार सुजन को एहसास होता है कि सैम उसके वज़े से बहुत दुखी है और उसके साथ अपना जिन्देगी खराब कर रहा है वो सब कुछ फिर से भूलने से पहले जब सैम ये लेटर परता है तो वो पूरी तरह से चूच जाता है और बहुत रोता है अब सैम हर बक्त दुखी रहता है उसका कुछ भी मन ने लगता सुजन के बिना उसकी लाइब बिल्कुल खाली हो गई थी वो पुली स्टेसन जाकर उसका मिसिंग रिपोर्ट लिखाता है और एक दिन उसके लेटर बक्स पर बहुत सारे लेटर दे उनमें से एक सुजन का भी लेटर था उसमें लिखा था कि आज मुझे तुम्हारे बारे में यादा इसलिए मैं तुम्हें लेटर लिख रही हूँ और फैनली वो उसे एक हस्पिटर में मिल जाती है वहाँ नर्स उसे कहती है वो कभी कभी अपना कपड़ा भी पहन नहीं पाती वहाँ उन दोनों की एक तस्वीर थी नर्स कहती है उसने सारे फोजों को फार गया है सिवाए इसकी सेम बालकनी में जाता है जहां सुजन बैटी हुई थी सुजन उसकी तरफ देखती है तो उसमें से उसका एक स्केच्च बुक नीचे गिर जाता है सेम उसे उठा कर देखता है तो स्केच्च बुक में उसके तस्वीर थी सुजन ने उसके तस्वीर बनाने की कोशिस की थी सैम कहता है तुम्हें देखकर अच्छा लगा सुजन कहती है तुम कौन हो चाब मैं तुम्हें जानती हूँ वो लोग एक तफेटरिया में जाते हैं सैम के आँखों पर आंसु थे वो जैसे ही स्टोर के दरवाजे के पर जाती है तब सैम पहले की जैसे ही एक कुलिटरिंग लेकर बाहर आता है सुजन स्टोर के अंदर जाती है वहाँ उसकी पूरी फैमिली थी वो ये देख सैम के पास जाकर कहती है क्या ये सुर्ग है सुजन को अपस कुछ बात ही याद आ गए थी किक वैसे ही जैसे एक डॉक्टर की वाइब को आ गए थी उसके बाद वो दुने एक लंबे जराइब पर जाते हैं यहां सैम सुजन से पहली बार आलाव्यू कहता है दरसल सैम सुजन से प्यार तो करता था पर कभी आला भी नहीं कहा था और सुजन भी उसे गले लगा लेती है पर उसे पता नहीं था कि सुजन की याद कब तक रहेगी क्योंकि ग्रॉक्टर की वाइब को सब याद आ गया था पर खिकतीन घंचे के बाद उसे कुछ भूल गए थी उम्मिद करता हूँ कि आपको इस लब स्टोरी की एक्स्प्लेनेशन अच्छी लगी होगी जाने से पहले वीडियर को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओल करना मत भूलना थैंक्यू पर वाचिंग